हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं yes bank के बारे में। फाइनली जिस चीज़ का इंतजार था वो आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि yes bank में आज एक बहुत बड़ा मूवमेंट आया है। और यहाँ पर आपको जैसे कि मैं बताते हुए आया था इतने दिनों से कि जैसे ही मार्केट में रिकवरी देखने को मिलेगी, सबसे पहले बैंकिंग सेक्टर में yes bank ही वही शेयर होगा जो आपको एक सबसे बड़ा मूवमेंट दिखाएगा। और सेम सिनेरियो आपको यहाँ पे देखने को मिला है। तो आज ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से yes bank में एक इतना बड़ा मूवमेंट आया और ये मूवमेंट कब तक सस्टेन कर पाएगा? क्या कल भी आपको ऐसे ही मूवमेंट देखने को मिलेगा या फिर ये कोई एक ऑपरेटर की चाल हो सकती है? इन सारी चीज़ों पर हम डिस्कशन करने वाले हैं। वीडियो को पूरा देखिए, एक एक चीज़ समझ में आ जाएगी। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जल्दी से मार्केट सिनेरियो पर हम नजर डाल लेते हैं ताकि हमें ज़्यादा क्लैरिटी मिले। आज सेंसेक्स में एक अच्छी खासी रिकवरी देखने को मिली है, करीबन ढाई परसेंट की रिकवरी आपको सेंसेक्स में देखने को मिली और करीबन चौवन हजार तीन सौ अट्ठारह पर सेंसेक्स क्लोज होते हुए नजर आया है। निफ्टी में भी शानदार रिकवरी देखने को मिली है, करीबन 2.63, 417 पॉइंट की रिकवरी और फाइनली यहां पे सोलह हजार दो सौ उनसठ के लेवल को टच कर दिया है निफ्टी ने। निफ्टी बैंक में आपको 700 पॉइंट के आसपास की रिकवरी देखने को मिली, यानी कि 2% की रिकवरी। ये चीज याद रखिए कि निफ्टी बैंक में 2% की रिकवरी है, आगे आपको यहाँ पे समझ में आएगा। और निफ्टी मिड कैप में एक अच्छी, मतलब सारी इंडाइसिस में सबसे अच्छी रिकवरी निफ्टी मिड कैप में देखने को मिली है, करीबन 2.73% के आसपास की। कुछ स्टॉक्स जिनमें आपको आज भयंकर मूवमेंट देखने को मिला अपसाइड में, जिसमें हिंडाल्को सबसे नंबर वन पे नजर आता है साढ़े नौ percent, Tata steel seven point seven two, coal India seven point four eight और J S W six point five seven. यानी कि मेटल शेयर्स आज चमकते हुए यहाँ पे नजर आए हैं। और निफ्टी का एक स्टॉक ही है जिसमें आज गिरावट देखने को मिली है, ये भी आप देखो यहाँ पे टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट, जिसमें आपको 0.17% की गिरावट है, यानी कि आज मार्केट बहुत ही ज्यादा शानदार नजर आया है। जल्दी से एक और डेटा दिखाता हूं जो कि yes bank से रिलेटेड नजर आता है। वॉल्यूम में आज yes bank ने बोडा आइडिया को भी पीछे छोड़ दिया, यानी कि वॉल्यूम में नंबर वन की पोजीशन पे आज आपको यहां पे yes bank देखने को मिला है। करीबन 162 मिलियन यहां पे आपको वॉल्यूम देखने को मिला है, बहुत ही ज्यादा वॉल्यूम। दूसरे नंबर पर बोडा आइडिया, तीसरे नंबर पर सुजलॉन और चौथे नंबर पे एल जबकि एलआईसी में आप देख पा रहे होगे कितने लोगों ने इन्वेस्ट किया था, तो यहाँ पे yes bank ने उसको भी पीछे छोड़ दिया है। तो ये तो बात होगी ओवरऑल मार्केट की। अब मैं आपको लेके चलता हूँ yes bank के फ्रंट पेज पर। तेरह रुपये पैंतालीस पैसे फाइनली यहाँ पे आपको एक बड़ा मूवमेंट करीबन छः परसेंट के आसपास का, यानी कि जिस अकॉर्डिंग इस पर्टिकुलर स्टॉक में मूवमेंट नहीं आता था और पिछले कुछ दिनों से जो गिरावट हो रही थी, मैंने आपको बोला भी था कि मार्केट काफ़ी ज़्यादा डाउनसाइड है, करेक्शन मोड में है और जब मार्केट रिकवर करेगा, सपोर्ट करेगा तो डेफिनेटली yes bank एक बड़ा मूवमेंट दिखाएगा। और कल भी आपको एक अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिला था और आज भी आपको करीबन 6% के आसपास का मूवमेंट देखने को मिला है और करीबन तेरह रुपये पैंतालीस पैसे पर क्लोजिंग देखने को मिली है। बारह रुपये सत्तर पैसे पर ओपन हुआ था, तेरह रुपये पचास पैसे का हाई बनाया, यानी कि अपने हाई के आसपास की ही क्लोजिंग इस पर्टिकुलर स्टॉक की देखने को मिली है। 52 वीक लो और हाई आप यहाँ पे देख ही पा रहे होगे, दस रुपये पचास पैसे का और 16.25 का ओपन हाई लो आप यहाँ पे देख ही पाओगे। साथ ही साथ वॉल्यूम भयंकर देखने को मिला है आज के दिन। एनएसई पर मैं आपको यहाँ पे लेके चलता हूँ जिस पे आपको और ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी वॉल्यूम और डिलीवरी परसेंटेज के ऊपर। यहाँ पे आप देखो करीबन 21 लाख के आसपास शेयर्स ऑलरेडी लगे हुए हैं बाइंग साइड में मार्केट क्लोजिंग के बाद, यानी कि कल अगर मार्केट फिर से सपोर्ट करेगा तो डेफिनेटली एक अच्छा मूवमेंट फिर से yes bank में देखने को मिलेगा। और आपको बिना पैनिक किए yes bank में बने रहना है। ये मैं आपको इतने दिनों से बोल रहा था कि आप अपनी रिसर्च तो जरूर करें, अपनी स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग सिनेरियो देखें, लेकिन अगर आप yes bank की बुरी हालत में उसके साथ बने हुए हो तो जब चीज़ें सही हो रही हैं तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे बने रहना चाहिए, ऐसी मेरी रिकमेंडेशन है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक जो सबसे बड़ी चीज़ देखने को मिली वो ये है कि आज वॉल्यूम तो बहुत ज़्यादा देखने को मिला, लेकिन यहाँ पे जो परसेंटेज ऑफ डिलीवरी है वो बहुत कम है, तो इसलिए थोड़ा सा कल रिस्की सिनेरियो भी हो सकता है। करीबन 21% के आसपास की ही डिलीवरी परसेंटेज है, तो वो आप यहाँ पे थोड़ा सा देख के चलो, क्योंकि अगर यहाँ पे डिलीवरी परसेंटेज भी 40-45% होती तो डेफिनेटली कल एक बड़ा मूवमेंट आ सकता था, यानी कि जितना आज आया है। लेकिन कल अगर मार्केट सपोर्ट करता है तो 2 से 3% का मूवमेंट बन सकता है, लेकिन थोड़ा सा रिस्की सिनेरियो हो सकता है कि जिन भी लोगों ने आज माल खरीदा है, हो सकता है लोअर लेवल पे जो माल खरीदा गया है, हो सकता है कल आपको बढ़ते हुए लेवल पर बेचते हुए नजर आ जाए। तो सेलिंग प्रेशर अगर बढ़ गया तो डेफिनेटली थोड़ी बहुत आपको यहाँ पे जो एट पार वाली सिचुएशन है वो देखने को मिलेगी। तो ये तो बात होगी ओवरऑल सिनेरियो की। अब मैं आपको बताऊं कुछ जो पर्टिकुलर न्यूज़ निकल के आ रही हैं yes bank से रिलेटेड, वो भी मैं आपको डायरेक्टली बता देता हूं।
यहाँ पे yes bank की तरफ से नोटिस जारी किया गया था हाल ही में, और यहाँ पे बताया गया था कि जिस अकॉर्डिंग बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि एआरसी वगैरह कुछ नहीं आएगा, ये जस्ट एक स्कैम है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि इन कंपनीज के साथ यहाँ पे जो yes bank है वो मीटिंग करते हुए नजर आई है with respect to the ARC. और यहाँ पे आपको बहुत सारी कंपनीज, करीबन 11 कंपनीज देखने को मिल रही हैं, जिसमें आपको गोल्डमैन सैक्स जैसी कंपनी भी देखने को मिल रही है। तो डेफिनेटली एआरसी तो आएगी, चाहे आप इस चीज़ को मानो या फिर नहीं मानो। और Q4 के जस्ट बाद ही जब इंटरव्यू दिया था सीईओ ने, तो उन्होंने भी बोला था कि कभी भी अनाउंसमेंट हो सकता है, एआरसी जो है वो फाइनल स्टेज में है। और उन्होंने भी बोला था कि जैसे ही एआरसी आएगी तो सिचुएशन जो है वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छी नज़र आने वाली है yes bank की, और जो भी लॉस हुआ है वो काफ़ी हद तक रिकवर होते हुए नज़र आएगा उनके इन्वेस्टर्स को भी। बाकी एक और जो न्यूज़ रिलायंस कैपिटल से रिलेटेड जो निकल के आती है वो ये है कि केवल तीन ही कंपनी रह गई हैं उसको एक्वायर करने के लिए, जिसमें आपको पिरामल ग्रुप नज़र आता है, yes bank नज़र आता है और एचडीएफसी अर्गो नज़र आता है। केवल यही तीन कंपनी है जो अभी लाइन पर हैं आपको रिलायंस कैपिटल को खरीदने के लिए। बाकी अब सारी कंपनी हटते हुए नजर आई हैं और yes bank ट्राई करेगा अपना बेस्ट पॉसिबल कि वो रिलायंस कैपिटल को एक्वायर कर ले, सो that यहाँ पे अच्छी खासी एनपीएस की रिकवरी एआरसी से पहले ही हो जाए। तो आपको क्या लगता है जो आज मूवमेंट आया है वो कल सस्टेन कर पाएगा या फिर नहीं, या फिर यहाँ से और क्या सिनेरियो बन सकता है yes bank के बारे में, वो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। यहाँ पे मैंने आपको जो भी पॉसिबल सॉल्यूशंस थे वो बता दिए हैं। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।